अगला क्वेश्चन हमारा है, परामर्श क्या होता है। अभी हमने परामर्श और निर्देशन का अर्थ समझ लिया। क्वेश्चन आपसे मिलेगा, परामर्श का अर्थ क्या है, समझाइए। पहले हम इसके कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। परामर्श का कॉन्सेप्ट क्या है, इसकी अवधारणा क्या है। निर्देशन और परामर्श एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। निर्देशन और परामर्श एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। बिना निर्देशन का परामर्श और बिना परामर्श का निर्देशन व्यक्ति के किसी काम का नहीं है। एक दूसरे के अभाव में दोनों निष्प्राण रहते हैं। परामर्श शब्द दो व्यक्तियों के संपर्क को व्यक्त करता है, व्यक्त करता है। यानी परामर्श अगर आप लेने जाएंगे तो वहाँ पे परामर्श में क्या है, काउंसलिंग में क्या है, दोनों व्यक्ति आमने सामने हों तभी परामर्श की प्रक्रिया पूर्ण रूप से संभव हो पाती है। परामर्श प्रक्रिया में एक परामर्श देने वाला और दूसरा परामर्श चाहने वाला या परामर्श प्रार्थी होता है। ओके, परामर्श की प्रक्रिया के अंतर्गत उन सभी प्रकार की स्थितियों का समावेश होता है जिनमें परामर्शदाता यानी कि जो परामर्श देने वाला है, परामर्श चाहने वाले जो परामर्श लेने आया है की समस्या को समझने का प्रयास करता है। मान लीजिए आप मेरे पास परामर्श प्रार्थी बन के आए हैं, सलाह लेने आए हैं, तो वहाँ पे मैं क्या करूँगा कि आपकी समस्याओं को समझने का प्रयास करूँगा। उसके बारे में परामर्शदाता और परामर्श चाहने वाले दोनों के बीच विचारों का आदान प्रदान। आप अपनी समस्याएं बताएंगे, फिर हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। अगर हमको लगेगा कि कहीं आप कुछ छुपा रहे हैं या आप नहीं बताना चाह रहे हैं, फिर हम और क्वेश्चंस करेंगे, फिर आप और बताएंगे। तो विचारों का आदान प्रदान होता रहेगा। जब परामर्शदाता पूरी तरीके से आपको समझ लेता है, उसके बाद ही वो परामर्श देता है कि आपको क्या करना चाहिए। अर्थात पारस्परिक बातचीत होती है और अंत में परामर्श चाहने वाले अर्थात परामर्श प्रार्थी की समस्या का समाधान करने में परामर्शदाता सहायता कर पाता है। तो ये होता है हमारा परामर्श का कॉन्सेप्ट हो गया। अब परामर्श का प्रॉपर अर्थ क्या होता है इसको समझते हैं। थोड़ा फास्ट पढ़ रहे हैं तो आप जल्दी जल्दी कैच करते चलिए। परामर्श शब्द अंग्रेजी के शब्द काउंसलिंग का हिंदी रूपांतरण है। जो परामर्श शब्द है ये अंग्रेजी का जो वर्ड काउंसलिंग है उसका हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ होता है सलाह तथा सुझाव लेना या देना। ठीक है, परामर्श एक प्रक्रिया है। क्या? परामर्श एक प्रक्रिया है जो सेवार्थी को अपने निर्णय स्वयं लेने के लिए बुद्धिमत्तापूर्ण विधियों का उपयोग करके सहायता प्रदान करता है। परामर्श काउंसलिंग एक ऐसा प्रोसेस है जो सेवार्थी यानी जो परामर्श लेने के लिए आया है वो अपने निर्णय स्वयं ले पाता है। जब हम उसको जो है कुछ परामर्श दे देते हैं, सलाह दे देते हैं, तो फिर वो अपनी बुद्धि का प्रयोग करके और उचित विधियों का प्रयोग करके खुद की सहायता वो कर लेता है, जिससे प्रार्थी अपने नवीन ज्ञान का उपयोग से नए निर्णय भी ले पाता है।
जैसा कि जोन्स ने कहा, साक्षात्कार के समान परामर्श में आमने सामने का व्यक्ति से व्यक्ति का संपर्क होता है। आगे बढ़ते हैं, बोर्डिन के अनुसार क्या कहा गया है? बोर्डिन कहते हैं परामर्श साक्षात्कार विधि के द्वारा किसी व्यक्ति को अपनी समस्याओं का समाधान करने में सहायता देने की एक प्रक्रिया है। जो परामर्श है वह साक्षात्कार विधि के द्वारा, जिस तरीके साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू, जिस तरीके से इंटरव्यू में दोनों व्यक्ति आमने सामने बैठ करके बात करते हैं, उसी प्रकार परामर्श में भी दोनों व्यक्ति आमने सामने बैठ करके एक दूसरे के विचारों का आदान प्रदान करते हैं और फिर परामर्शदाता उनको सलाह देता है कि आपको क्या करना चाहिए। हम हम्फ्री एवं ट्रैक्सलर के अनुसार कहा गया है, परामर्श विद्यालय और अन्य संस्थाओं के कर्मचारियों की सेवाओं की सेवाओं का व्यक्तियों की समस्याओं के लिए किए जाने वाला एक उपयोग है। तो ये हमने क्या समझ लिया, परामर्श का अर्थ और परिभाषाओं को बहुत अच्छे से हमने समझ लिया है।